वेलकम फ्रेंड्स, इस वीडियो में पूरे जनवरी माह का 170 सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स का प्रश्न डिस्कस करेंगे, जो आपके आगे आने वाले सभी एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय रामसर कन्वेंशन में भारत के कितने स्थल शामिल हैं? तो कितने स्थल शामिल हैं? सैंतीस स्थल शामिल हैं। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका पहले भारत के टोटल 27 स्थल शामिल थे, जबकि 2020 में जो सम्मेलन भारत में हुआ उसमें 10 स्थल को शामिल किया गया। तो टोटल आपके सैंतीस भारतीय जो स्थल हैं वो रामसर कन्वेंशन में शामिल हो गया है। साथ में भी याद रखना है जो रामसर कन्वेंशन है इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 21 दिसंबर 1975 ईस्वी में की गई थी और कहाँ पर की गई थी? रामसर ईरान में की गई थी। इसमें टोटल 171 कंट्री हैं। रामसर सम्मेलन नम भूमि के संरक्षण के लिए विश्व स्तरीय एक प्रयास है। साथ में याद रखना है कि जो इस बार का कन्वेंशन हुआ है वो भारत में हुआ है और भारत का सहयोगी देश कौन था? जापान। ठीक है, नेक्स्ट, किस शहर को राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत अधिकृत किया गया है? तो दिल्ली को राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत अधिकृत किया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मीडिया इकाइयों के तीसरे नॉर्थ जोन सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? जम्मू में किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्तमान में भारत में कितने राज्य हैं? तो 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। दो नए केंद्र शासित प्रदेश कौन-कौन बने हैं? तो जम्मू और लद्दाख। ठीक है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख याद रखिएगा। नेक्स्ट, भारतीय सेना के उप सेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो एस के सैनी को नियुक्त किया गया है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि बिपिन रावत क्या है? तो बिपिन रावत आपके सी डी एस हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं, भारत के पहले सी डी एस हैं। ठीक है, मुकुंद नरवणे ये थल सेना अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आईसीसी यू नाइन्टी मतलब अंडर नाइन्टी विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया है? तो आपको याद रखना है आईसीसी अंडर 19 जो विश्व कप है इसका आयोजन दक्षिण अफ्रीका में किया जा रहा है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, राष्ट्रीय जल नीति पर गठित समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? मिहिर शाह को। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कौन भारत का पहला मॉडल स्पोर्ट्स विलेज बनने जा रहा है? तो कौन बनने जा रहा है? बहादुरपुर। कौन बनने जा रहा है? बहादुरपुर। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है बहादुरपुर और खीरी बीरन, ये जो दो गांव हैं आपकी, पहला मॉडल स्पोर्ट्स विलेज बनने जा रहा है। ये दोनों गांव आपको याद रखना है। और ये भी याद रखना है जो दोनों गांव किस राज्य में है, तो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। साथ में जो बाचा है इसके बारे में भी आपको याद रखना है, एक बाचा गांव है, देश का पहला सोलर विलेज बना बाचा। अब बाचा किस राज्य में स्थित है? तो जो बाचा गांव है यह मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट, किस बैंक ने भारत का सबसे बड़ा एपीआई बैंकिंग पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की है? तो किस बैंक ने एपीआई बैंकिंग पोर्टल लॉन्च करने की घोषणा की है? तो आईसीआईसीआई बैंक। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले आपको एपीआई का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस इसका फुल फॉर्म होता है। उसके बाद है आईसीआईसीआई बैंक का फुल फॉर्म क्या होता है? Industrial credit and investment corporation of India इसका फुल फॉर्म होता है। ये दोनों याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है इसका फुल फॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट, किसे मर्क यंग साइंटिस्ट अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? तो किसे जो है मर्क यंग साइंटिस्ट अवार्ड 2019 दिया गया है? तो आपको याद रखना है साकिया सिन्हा सेन को दिया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सड़क सुरक्षा समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? ए एस सप्रे को। ए एस सप्रे को जो है सड़क सुरक्षा समिति के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, किस कंपनी ने 2030 तक कार्बन नेगेटिव होने की घोषणा की है? कौन सी जो कंपनी है 2030 तक कार्बन नेगेटिव होने की घोषणा की है? तो माइक्रोसॉफ्ट ने। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस देश की सेना ने अपना सबसे बड़ा हवाई अभ्यास विंग्ड रेडर आयोजित किया है? तो किस देश ने आयोजित किया है? तो भारत ने आयोजित किया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जारी ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? तो कौन शीर्ष पर रहा है? तो इसमें डेनमार्क जो है शीर्ष पर रहा है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडोनेशिया मास्टर्स 2020 का खिताब किसने जीता है? तो किसने जीता है? रतचानोक इंतानोन ने। फिर से देख लीजिए, रतचानोक इंतानोन ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सैमसंग ने भारत की पहली मोबाइल फ़ोन डिस्प्ले इकाई कहाँ स्थापित करने की घोषणा की है? तो कहाँ पर स्थापित करने की घोषणा की है? तो नोएडा में। कहाँ पर? नोएडा में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, नोएडा किस राज्य में स्थित है? तो आपको याद रखना है नोएडा जो है उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। नेक्स्ट, जारी आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो कौन शीर्ष पर रहा है? विराट कोहली। विराट कोहली जो भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान है, ठीक है। नेक्स्ट, किस राज्य के चुनाव आयोग ने चेहरा पहचान ऐप का उपयोग करने की घोषणा की है? फिर से देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। किस राज्य के चुनाव आयोग ने चेहरा पहचान ऐप का उपयोग करने की घोषणा की है? तो तेलंगाना के चुनाव आयोग ने। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य सरकार ने स्कूलों में प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य किया है? प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य किया है तो महाराष्ट्र सरकार ने अनिवार्य कर दिया है प्रस्तावना पढ़ना। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन आपको यहाँ पर याद रखना है, प्रतिदिन जो है प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य कौन कर दिया है? महाराष्ट्र। लेकिन अगर एग्जाम में पूछ देगा कि हर शनिवार को प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य कौन राज्य किया है, तो मध्य प्रदेश राज्य। सिर्फ शनिवार को शनिवार जो है प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य है मध्य प्रदेश के सरकारी स्कूल में, ठीक है। नेक्स्ट, डब्ल्यू बी टी I के सर्वेक्षण में कौन शीर्ष पर रहा है? तो श्रीलंका शीर्ष पर रहा है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डब्ल्यू बी टी I का फुल फॉर्म होता है world breast feeding trends initiative, इसका फुल फॉर्म होता है। इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को सेवेंटी एथ स्थान मिला है, मतलब अठहत्तरवां स्थान मिला है। नेक्स्ट, दूरसंचार विभाग ने किस कंपनी में 100% एफ डी आई को मंजूरी दी है? तो अब सबसे पहले पता होना चाहिए एफ डी आई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो किस कंपनी में 100% जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की मंजूरी दी है दूरसंचार विभाग ने? तो भारतीय एयरटेल में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, भारतीय एयरटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस सरकार ने मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना शुरू की है? तो उत्तर प्रदेश सरकार ने ये योजना शुरू की है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल की रिपोर्ट में कौन शीर्ष पर रहा है? तो कौन शीर्ष पर रहा है? चाइना शीर्ष पर रहा है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 2020 के वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? कौन सा देश जो है शीर्ष पर रहा है? तो इसमें आपको याद रखना है जो शीर्ष पर रहा है स्विट्जरलैंड। कौन सा देश? स्विट्जरलैंड, एक यूरोपियन कंट्री है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेकेंड स्थान अमेरिका को और थर्ड स्थान सिंगापुर को। इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो 72 स्थान भारत को मिला है वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्रीन पीस इंडिया रिपोर्ट में किसे भारत का सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया गया है? तो झरिया को जो है सबसे प्रदूषित शहर घोषित किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। झरिया किस राज्य में स्थित है? तो झारखंड राज्य में स्थित है झरिया। साथ में ये भी याद रखना है कि मिजोरम का लुंगलेई सबसे कम प्रदूषित शहर है, ठीक है। इसमें दिल्ली को कौन सा स्थान मिला है? तो इसमें दिल्ली को दसवां स्थान मिला है, ठीक है, दिल्ली को दसवां स्थान मिला है। पहला कौन है? झरिया। नेक्स्ट, किस राज्य में वन जीव जनगणना शुरू हुई है? तो तमिलनाडु राज्य में वन जीव जनगणना शुरू हुई है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ई एल यू, इसका मतलब होता है इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट। लोकतंत्र सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो कौन सा देश जो है शीर्ष पर रहा है? तो आपको याद रखना है नॉर्वे जो है शीर्ष पर रहा है। सबसे अधिक जो लोकतंत्र है किस देश में है? तो नॉर्वे में है। तो साथ में ये भी याद रखना है इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को जो है इक्यावनवां स्थान मिला है, इक्यावनवां स्थान मतलब 51 स्थान मिला है, ठीक है। कितने देशों में? एक सौ पैंसठ देशों में। दूसरा स्थान किसे मिला है? तो आइसलैंड को। तीसरा स्थान स्वीडन को। ये सारे याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, कृषि भूमि को पट्टे पर देने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो जो देश का पहला राज्य बना है वो कौन बना है? उत्तराखंड बना है, ठीक है, उत्तराखंड। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कौन सा देश भारत के गगनयान मिशन के फ्लाइट सर्जन को प्रशिक्षण देगा? तो कौन सा देश जो है जो गगनयान मिशन जाएगा, लॉन्च होगा, उसमें फ्लाइट सर्जन होंगे, मतलब डॉक्टर होंगे, उन्हें प्रशिक्षण कौन सा देश देगा? तो फ्रांस देगा। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, किसने सुरक्षित भुगतान के लिए वज्र प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो किसने लॉन्च किया है? एनपीसीआई। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एनपीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? National payments corporation of India इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट, इसरो ने अंतरिक्ष में भेजे जाने वाले पहले हाफ मतलब आधा हेमोनॉइड मतलब आधा मनुष्य रोबोट का अनावरण किया है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम रखा गया है व्योम मित्र। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एकातेरेनी सकेला रोपोउलोउ किस देश की महिला राष्ट्रपति बनी है? तो किस देश की ये महिला राष्ट्रपति बनी है? तो आपको याद रखना है ग्रीस की। किस देश की? ग्रीस की। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका नाम आप लोग एक दो बार पढ़ लीजिएगा, थोड़ा अजीब सा नाम है, ठीक है। नेक्स्ट, यूपीआई भुगतान सेवा देने वाला देश का पहला टेलीकॉम ऑपरेटर कौन बना है? तो रिलायंस जियो बना है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस मेट्रो ने रेड बस के साथ साझेदारी की है? तो हैदराबाद मेट्रो ने रेड बस के साथ साझेदारी की है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसने real time cross border money transfer के लिए वेस्टर्न यूनियन के साथ साझेदारी की है? तो किसने की है? एयरटेल ने। किसने की है? एयरटेल। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश ने भारत के चुनाव आयोग के साथ समझौता किया है? तो किस देश ने किया है? पापुआ न्यू गिनी और ट्यूनेशिया। तो ए और बी दोनों इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ट्यूनेशिया एक अफ्रीकी कंट्री है, जबकि जो पापुआ न्यू गिनी है ये किस महाद्वीप में स्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में स्थित है पापुआ न्यू गिनी, ठीक है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया गया है? तो 25 जनवरी को। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो डेनमार्क जो है शीर्ष पर रहा है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आपको याद रखना है दो देश डेनमार्क और न्यूजीलैंड शीर्ष पर रहा है। इसका मतलब क्या है? डेनमार्क और न्यूजीलैंड में जो है करप्शन बहुत कम होता है, मतलब कि ना के बराबर करप्शन होता है, इसलिए इन्हें पहला स्थान दिया गया है। इसे जारी कौन करता है रैंकिंग को? तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इसे जारी करता है। इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को अस्सीवां स्थान मिला है। पहले भारत को सेवेंटी एथ स्थान मिला था, इसका मतलब भारत दो स्थान नीचे चला गया है। इसका मतलब है कि भारत में जो है भ्रष्टाचार और बढ़ गया है। ठीक है, नेक्स्ट, किसने अविनाश पंत को अपना मार्केटिंग हेड बनाया है? तो किसने बनाया है? फेसबुक ने बनाया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पहला पशु युद्ध स्मारक कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? मेरठ में। मेरठ किस राज्य में स्थित है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है मेरठ। वर्ष 2020 के लिए जी डबल सेवन की अध्यक्षता किसे मिली है? तो किसे मिली है? गुआना को मिली है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा। गुआना किस महाद्वीप में स्थित है? तो गुआना जो है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित है गुआना। ठीक है, नेक्स्ट, किस बैंक ने अपना धन प्रबंधन मंच पायनियर बैंकिंग लॉन्च किया है? तो किसने लॉन्च किया है? इंडस इंड बैंक ने। इंडस इंड बैंक ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, दक्षिण एस, दक्षिण एशिया के चुनाव प्रबंधन निकायों के फोरम के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आपको याद रखना है जो इसके अध्यक्ष बने हैं सुनील अरोड़ा बने हैं। सुनील अरोड़ा, जो सुनील अरोड़ा हैं भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। कौन है? भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं और तेईसवें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। ठीक है, नेक्स्ट, कितने व्यक्तियों को पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है सात व्यक्तियों को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कितने व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक दिया गया है? तो चौवन व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक दिया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में सांप ईल की नई प्रजाति खोजी गई है? तो किस राज्य में जो है सांप की ईल एक नई प्रजाति खोजी गई है? तो उड़ीसा में खोजी गई है। तो से इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जैव प्रौद्योगिकी विभाग ने महिलाओं पर अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया है? तो कहाँ पर किया है? मुंबई में किया है। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोरोना वायरस से सर्वाधिक प्रभावित कौन सा देश है? तो सर्वाधिक जो सर्वाधिक प्रभावित है इसमें चीन है सर्वाधिक प्रभावित। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जब वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं इस समय 350 से अधिक व्यक्तियों की मौत हो चुकी है चाइना में। नेक्स्ट, किस राज्य ने सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार जीता है? तो उत्तराखंड राज्य ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत का सबसे अधिक सब्जी उत्पादन वाला राज्य कौन बना है? तो कौन बना है? पश्चिम बंगाल बना है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसे केरल की मीडिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? एन राम को। एन राम को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस शहर में दूसरे ऑल वुमेन पोस्ट ऑफिस का उद्घाटन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? मुंबई में किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, विश्व का दूसरे सबसे बड़ा हथियार उत्पादक देश कौन बना है? तो चीन बना है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहला कौन है? तो पहला आपके अमेरिका है। ठीक है। नेक्स्ट, केंद्रीय आंचलिक परिषद की बाईसवीं बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो कहाँ पर आयोजित की गई? रायपुर, छत्तीसगढ़ में। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अध्यक्षता कौन कर रहे थे? तो भारत के गृह मंत्री अमित शाह। नेक्स्ट, तरनजीत संधू को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो अमेरिका में तरनजीत संधू को भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य में देश की पहला या देश की पहली सुपर फैब लैब का शुभारंभ हुआ है? तो किस राज्य में हुआ है? केरल राज्य में हुआ है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, 2019 के हरित रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो डॉक्टर एन कुमार को। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। और आपको याद रखना है डॉक्टर एन कुमार जो हैं तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर हैं। नेक्स्ट, शेख खालिद अब्दुल अजीज अल सानी किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो कतर के ये नए प्रधानमंत्री बने हैं शेख खालिद अब्दुल अजीज अल सानी। ठीक है, नेक्स्ट, देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन कहाँ शुरू की जाएगी? तो कहाँ पर शुरू की जाएगी? कोलकाता में शुरू की जाएगी। और ये कब तक शुरू हो जाएगी? 2022 तक। ठीक है, नेक्स्ट, इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस में किस राज्य की झांकी ने प्रथम पुरस्कार जीता है? तो किस राज्य की झांकी ने प्रथम पुरस्कार जीता है? तो असम राज्य की झांकी ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर एग्जाम में पूछ देगा कि इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे, तो ब्राज़ील के राष्ट्रपति जे एस बोल्सोनारो। नेक्स्ट, किस राज्य ने वर्चुअल पुलिस स्टेशन का शुभारंभ किया है? तो उड़ीसा राज्य ने वर्चुअल पुलिस स्टेशन का शुभारंभ किया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा किसे 2019 का ऑक्सफोर्ड हिंदी वर्ड चुना गया है? किसे जो है 2019 का ऑक्सफोर्ड हिंदी वर्ड चुना गया है? तो किसे चुना गया है? संविधान को। ठीक है, संविधान को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next, Google cloud centre of excellence की स्थापना कहाँ की गई है? तो कहाँ पर की गई है? हैदराबाद में। हैदराबाद में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हैदराबाद किस राज्य की राजधानी है? तो आपको याद रखना है तेलंगाना राज्य की राजधानी है। साथ में आंध्र प्रदेश की भी राजधानी है दस वर्षों के लिए। ठीक है, नेक्स्ट, भारतीय रेलवे ने कचरे से ऊर्जा उत्पादन करने वाला संयंत्र कहाँ शुरू किया है? तो कहाँ पर शुरू किया है? भुवनेश्वर में शुरू किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भुवनेश्वर किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा राज्य में स्थित है भुवनेश्वर। नेक्स्ट, किस राज्य में दुनिया के सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? तेलंगाना राज्य में किया गया है।
तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन बेनीला को कहाँ पर आयोजित किया है? तो कहाँ पर आयोजित किया है? मेडागास्कर के पास में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मेडागास्कर जो है एक अफ्रीकी कंट्री है, ठीक है। साथ में भी याद रखना है जो मेडागास्कर है एक द्वीपीय कंट्री भी है। जैसे ये आपका अफ्रीका है, यहाँ पर मेडागास्कर है, ठीक है, ये द्वीपीय कंट्री है। नेक्स्ट, वर्ल्ड सस्टेनेबल समिट 2020 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? नई दिल्ली में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस देश ने सबसे अधिक ऊंचाई पर फैशन शो आयोजित कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो नेपाल ने बनाया है। सबसे अधिक ऊंचाई पर फैशन शो आयोजित कर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केबिन केयर का नया ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे बनाया गया है? अक्षय कुमार को केबिन केयर का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कोलकाता यूनिवर्सिटी ने किसे डी लिट की उपाधि से सम्मानित किया है? तो किसे सम्मानित किया है? अभिजीत बनर्जी को। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। साथ में ये भी याद रखना है 2019 में अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट, दुनिया का सबसे ज़्यादा खराब ट्रैफिक वाला शहर कौन बना है? तो कौन बना है? बेंगलुरु बना है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
जोरान मिलनोविच ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो क्रोएशिया का चुनाव जीते हैं। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्रोएशिया एक यूरोपियन कंट्री है। वर्तमान में क्रोएशिया के प्रधानमंत्री कौन है? आंद्रेज प्लेनकोविक वर्तमान में आपके प्रधानमंत्री हैं। राजधानी कहाँ है? जाग्रेब राजधानी है। और मुद्रा क्या है? क्रोएशियाई कुना जो है क्रोएशिया की मुद्रा है। इतना आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट है, ए ई पी सी के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? ए शक्ति बेल को। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ए ई पी सी का फुल फॉर्म क्या होता है? परिधान निर्यात संवर्धन परिषद इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट, किस देश को 2020 के पाँचवें सबसे बड़े भू राजनीतिक जोखिम के रूप में सूचीबद्ध किया गया है? तो आपको याद रखना है भारत को किया गया है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो ये रिपोर्ट है यूरेशिया ग्रुप के द्वारा तैयार किया गया है। जो ये रिपोर्ट था यूरेशिया ग्रुप के द्वारा तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया? तो कब मनाया गया? 9 जनवरी को मनाया गया। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पेड्रो सनबेज को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में अनुमोदित किया गया है? तो किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में अनुमोदित किया गया है? तो स्पेन के ये प्रधानमंत्री के रूप में अनुमोदित किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य में पुलिस गैलरी का उद्घाटन किया गया है? तो त्रिपुरा राज्य में पुलिस गैलरी का उद्घाटन किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2020 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो जापान शीर्ष पर रहा है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें भारत को 84 स्थान मिला है, जबकि 2019 में भारत को 86 स्थान मिला था। जो भारतीय पासपोर्ट धारक हैं वो अंठावन देशों की यात्रा बिना वीज़ा की कर सकते हैं। जापान को इसमें पहला स्थान मिला है, इसे देख चुके हैं। अफगानिस्तान को इसमें अंतिम स्थान मिला है। इस सूची में पाकिस्तान जो है नीचे से चौथा स्थान पर है, नीचे से चौथा स्थान पर है, याद रखिएगा। सबसे अंतिम स्थान कौन है? अफगानिस्तान। लेकिन पाकिस्तान का पूछ सकता है तो नीचे से चौथा स्थान पर आपकी पाकिस्तान रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, सरकार ने कितने फास्ट ट्रैक कोर्ट स्थापित करने की घोषणा की है? तो 1000 फास्ट ट्रैक कोर्ट स्थापित करने की घोषणा की है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नौसैनिक अभ्यास मिलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? विशाखापट्टनम में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विशाखापट्टनम किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। आंध्र प्रदेश की वर्तमान में राजधानी कहाँ है? तो हैदराबाद है, दस वर्षों के लिए। लेकिन आंध्र प्रदेश की प्रस्तावित राजधानी कहाँ है? अमरावती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आवास और शहरी विकास निगम का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? एम नागराज को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सातवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियन चैंपियन महिला ट्रॉफी किसने जीता है? तो किसने जीता है? लद्दाख ने जीता है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाएगा कि सातवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियन महिला ट्रॉफी किसने जीता है? तो लद्दाख ने जीता है, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस देश ने 350 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलने वाली पहली ड्राइवर लेस बुलेट ट्रेन का परीक्षण किया है? तो किस देश ने किया है? तो चीन ने किया है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें ड्राइवर नहीं है, ये ऑटोमेटिक है, ठीक है। नेक्स्ट, तुर्की और किस देश ने मिलकर तुर्की स्ट्रीम गैस पाइपलाइन की शुरुआत की है? तो आपको याद रखना है, तुर्की और रूस ने मिलकर तुर्की स्ट्रीम गैस पाइपलाइन की शुरुआत की है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये गैस पाइपलाइन आप देख, यहाँ पर देख लीजिए, ये तुर्की है, ये आपके रसिया है। ब्लैक सी से होते हुए जो है ये पाइप गुजरेगी। नेक्स्ट, किस देश ने चार देशों की अंडर 19 सीरीज जीती है? तो किस देश ने जीता है? तो भारत ने जीता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जगन्ना अम्मा बोडी योजना किस राज्य में शुरू हुई है? तो किस राज्य में शुरू हुई है? आंध्र प्रदेश राज्य में शुरू हुई है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट, किस राज्य ने ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2019 में शीर्ष पर रहा? तो इसमें हरियाणा राज्य जो है शीर्ष पर रहा है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2019 में, ठीक है। नेक्स्ट, भारत ने किस देश के पाम ऑयल के आयात को बंद करने की घोषणा की है? मतलब भारत जो है किस देश के साथ जो है पाम तेल का आयात नहीं करेगा? तो मलेशिया के साथ, ठीक है। मलेशिया के जो पाम ऑयल तेल है उसका आयात भारत अब नहीं करेगा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है, डिफेंस एक्सपो 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ पर किया गया है? लखनऊ में किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। लखनऊ किस राज्य में स्थित है? तो लखनऊ उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, उत्तर प्रदेश की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो सुरेश चंद्र शर्मा को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, योग विज्ञान सभा का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ पर किया गया है? योग विज्ञान सभा का आयोजन बेंगलुरु में किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बेंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है। Next, Khelo India university games के पहले संस्करण की मेजबानी कौन करेगा? कोलकाता, नई दिल्ली, पुणे, भुवनेश्वर। तो कौन करेगा? भुवनेश्वर करेगा। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भुवनेश्वर किस राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा राज्य में स्थित है भुवनेश्वर। नेक्स्ट, इसरो ने किस राज्य में देश का पहला अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? तो कर्नाटक राज्य में अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है इसरो ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले के एक गांव चलकेरे में ये बनाया जाएगा प्रशिक्षण केंद्र। और इसकी लागत कितनी आएगी? इस पर लागत टोटल सत्ताईस सौ करोड़ रुपया आएगी। यहाँ पर सत्ताईस हज़ार लिखा गया है, इसे कर लीजिएगा सत्ताईस सौ करोड़ रुपया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंचानवे हेस्टिंग्स अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का खिताब किसने जीता है? तो किसने जीता है? पी मंगेश चंद्रन ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन किस देश में किया गया था? तो इंग्लैंड में इसका आयोजन किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट, किस देश ने अमेरिकी सेना को आतंकवादी नामित किया है? इराक ने, उत्तर कोरिया ने, ईरान ने, जापान ने। तो आपको याद रखना है ईरान ने। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मिशन इंद्रधनुष टू जीरो का दूसरा संस्करण किस राज्य में शुरू किया गया है? तो किस राज्य में शुरू किया गया है? उत्तर प्रदेश में शुरू किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत ने किस देश के साथ ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल्स के लिए एम यू पर हस्ताक्षर किया है? तो किस देश के साथ किया है? रूस के साथ किया है। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एम ओ यू का फुल फॉर्म क्या होता है? मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट, किस राज्य सरकार ने सुकन्या परियोजना का तीसरा संस्करण शुरू किया है? तो किस राज्य ने शुरू किया है? पश्चिम बंगाल राज्य ने शुरू किया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसके ऊपर लिखी गई कर्म योद्धा ग्रंथ का विमोचन किया गया? तो आपको याद रखना है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर लिखा गया कर्म योद्धा ग्रंथ का विमोचन अमित शाह के द्वारा दिल्ली में किया गया है, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य में Vikram Sarabhai children innovation centre की स्थापना की जाएगी? तो किस राज्य में की जाएगी? उत्तर प्रदेश में, गुजरात में, हरियाणा में, मध्य प्रदेश में। तो आपको याद रखना है गुजरात में की जाएगी। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, इसरो के वर्तमान में चेयरमैन कौन है? तो के सिवन जो है वर्तमान में इसरो के के किस राज्य में Vikram Sarabhai children innovation centre की स्थापना की जाएगी? तो किस राज्य में की जाएगी? गुजरात में। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, वर्तमान में इसरो के चेयरमैन कौन है? तो के सिवन वर्तमान में इसरो के चेयरमैन है, इसे आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट, एन एस ओ ने 2019-20 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने की अनुमान लगाया है? तो कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? पाँच परसेंट रहने का अनुमान लगाया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहले जो अनुमान लगाया था ये कि 6.8% भारत का विकास दर रहेगा, ठीक है, लेकिन इसे अब घटा के पाँच परसेंट कर दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कहाँ इकतीसवां अंतर्राष्ट्रीय पतंग उत्सव का आयोजन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? अहमदाबाद में किया गया है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अहमदाबाद किस राज्य में स्थित है? तो अहमदाबाद गुजरात राज्य में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट, रोगी देखभाल के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? जम्मू कश्मीर शीर्ष पर रहा है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है, जब ये डाटा इकट्ठा किया जा रहा था उस समय जो जम्मू कश्मीर राज्य था, लेकिन वर्तमान में जो है जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, ठीक है। भारत में टोटल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो नौ केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिसमें पहले कितने थे? पहले सात थे, दो कौन-कौन बढ़े हैं? जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ठीक है। तो कितने हो गए हैं? नौ। अब भारत में राज्य कितने हैं? तो भारत में अट्ठाईस राज्य हैं। इतना आप लोगों को याद रखना है। लाई हरोबा पर्व का शुभारंभ कहाँ हुआ है? कर्नाटक में, त्रिपुरा में, असम में, नागालैंड में। तो कहाँ पर हुआ है? त्रिपुरा में हुआ है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लाई हरोबा पर्व का शुभारंभ त्रिपुरा में हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट, इसरो ने अपना एक क्षेत्रीय शैक्षणिक केंद्र कहाँ स्थापित किया है? तो कहाँ पर स्थापित किया है? कर्नाटक में स्थापित किया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next, C S C e governance services India ने फास्टैग की बिक्री के लिए किस पेमेंट बैंक के साथ समझौता किया है? तो किस पेमेंट बैंक के साथ समझौता किया है? पेटीएम पेमेंट बैंक के साथ समझौता किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी एस सी का फुल फॉर्म क्या होता है? कॉमन सर्विस सेंटर्स इसका फुल फॉर्म होता है।
आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सोलर पार्कों की स्थापना के लिए भारत ने किस देश को 75 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है? तो किस देश को ऋण दिया है 75 मिलियन अमेरिकी डॉलर का? तो क्यूबा को ऋण दिया है। किस देश को? क्यूबा को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेत्रहीनों के लिए खेल प्रतियोगिताओं का शुभारंभ कहाँ हुआ है? नेत्रहीनों के लिए खेल प्रतियोगिताओं का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो कहाँ पर हुआ है? दिल्ली में हुआ है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत ने किस देश के साथ परमाणु प्रतिष्ठानों की सूची का आदान प्रदान किया है? चीन के साथ, पाकिस्तान के साथ, जापान के साथ, दक्षिण कोरिया के साथ। तो किसके साथ किया है? पाकिस्तान के साथ में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी पर चढ़ने वाली सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? तो सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी है? मालावत पूर्णा। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये सबसे कम उम्र के एवरेस्ट पर भी चढ़ने वाली महिला है, ये भारत की महिला है, ठीक है। नेक्स्ट, पूर्ण रूप से स्वचालित कार पार्किंग टावर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? पुणे में, कोलकाता में, चेन्नई में, दिल्ली में। तो कहाँ पर किया गया है? दिल्ली में किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सरदार पटेल की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? अहमदाबाद में किया गया है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुजरात के मुख्यमंत्री के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। यहाँ पर आपको याद रखना है सरदार पटेल की दूसरी सबसे ऊंची प्रतिमा, तो पहले कौन है? पहले जो है उसका नाम है स्टैचू ऑफ यूनिटी। ये कहाँ पर है? तो गुजरात के नर्मदा जिला में स्थित है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई एक सौ बिरासी मीटर है। जबकि सरदार पटेल की जो दूसरी प्रतिमा है इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई 50 फीट है। याद रखिएगा कितनी है? 50 फीट। इसका डिजाइन कौन तैयार किया है? तो राम सुतार ने। राम सुतार ने जो स्टैचू ऑफ यूनिटी का डिजाइन तैयार किए थे, वही सरदार पटेल की दूसरी जो सबसे ऊंची प्रतिमा है उसका भी डिजाइन तैयार किए हैं। उनका नाम क्या है? राम सुतार। याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, किस देश ने इस्माइल कानी को नया कमांडर नियुक्त किया है? तो किस देश ने नियुक्त किया है? ईरान ने नियुक्त किया है, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये चर्चा में लगातार बना हुआ है, इसीलिए इनका नाम याद जरूर रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट,
ग्लोबल बिहार एक्सीलेंस अवार्ड 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? पीयूष जायसवाल को। पीयूष जायसवाल को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने साइबर सेफ वुमेन पहल लॉन्च की है? तो किस राज्य सरकार ने लॉन्च की है? हरियाणा सरकार ने, उत्तर प्रदेश सरकार ने, महाराष्ट्र सरकार ने, दिल्ली सरकार ने। तो आपको याद रखना है महाराष्ट्र सरकार ने। एक तरीके से ये जागरूकता, जागरूक किया जाएगा महिलाओं को साइबर अटैक से, ठीक है। तो याद रखिएगा महाराष्ट्र के हर ज़िले में जो है एक शिविर लगाया जाएगा जहां पर महिलाओं को बताया जाएगा साइबर अटैक के बारे में, ठीक है। तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सी ए ए के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो कौन बना है? केरल बना है, ठीक है, केरल। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी ए ए का फुल फॉर्म क्या होता है? सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। फिर से बोल देते हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट इसका फुल फॉर्म होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा, लगातार चर्चा में बना हुआ है। नेक्स्ट, किन देश के जनरल कासिम सुलेमानी की मृत्यु हुई है? तो आपको याद रखना है जो कासिम सुलेमानी है वो आपके ईरान के जनरल थे। किस देश के? ईरान के। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आपको याद रखना है कासिम सुलेमानी की मृत्यु किस देश में हुई थी? तो आपको याद रखना है इराक की राजधानी बागदाद में। और इनकी जो मृत्यु है अमेरिका के द्वारा कर दी गई एक मिसाइल हमले में, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये किस देश के थे? ईरान के थे, लेकिन इनकी जो मृत्यु इराक में हुई थी। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट, इसरो ने छोटे उपग्रहों के प्रक्षेपण के लिए नया प्रक्षेपण केंद्र कहाँ स्थापित करने की घोषणा की है? तो कहाँ पर स्थापित करने की घोषणा की है? तमिलनाडु में। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। साथ में आपको याद रखना है कि इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष के कौन है? तो के सिवन इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं, इतना आप लोगों को याद रखना है। और जो इसरो का वर्तमान में प्रक्षेपण जो केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है? तो आपको याद रखना है आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित है, ठीक है। वहाँ से जो हमारी सैटेलाइट है वहाँ से प्रक्षेपण किया जाता है। और इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसरो का हेडक्वार्टर आपके बेंगलुरु में स्थित है। पहला क्वेश्चन है, किस देश ने अपना खुद का इंटरनेट सिस्टम बनाया है? जापान, चीन, रूस, भारत। तो किस देश ने बनाया है? रूस ने बनाया है अपना खुद का इंटरनेट सिस्टम।
तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो किसने शपथ ली है? अजीत पवार ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे हैं। कौन है? उद्धव ठाकरे। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने किसे अपना नया अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक नियुक्त किया है? तो किसे नियुक्त किया है? एच के जोशी को। किसे नियुक्त किया है? एच के जोशी को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के अट्ठाईसवें थल सेना प्रमुख कौन बने हैं? तो कौन बने हैं? मनोज मुकुंद नरवणे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। के सिवन कौन है? इसरो के अध्यक्ष हैं के सिवन। शक्तिकांत दास कौन है? तो आरबीआई के आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। ये पच्चीसवें गवर्नर हैं आरबीआई के, याद रखिएगा। ठीक है, पच्चीसवें गवर्नर हैं। नेक्स्ट, एक सौ सातवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो कहाँ पर किया जाएगा? बंगलुरु में किया जाएगा। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दृष्टिहीनों के लिए मनी ऐप किसने लॉन्च किया है? तो भारतीय रिजर्व बैंक ने लॉन्च किया है। कौन ने लॉन्च किया है? भारतीय रिजर्व बैंक ने, आरबीआई ने लॉन्च किया है, याद रखिएगा। आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं। अच्छा, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो भारत के प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। ठीक है, तो वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा आरबीआई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उमारो सिस्कोको एम्बोलो ने किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो गिनी बिसाऊ के राष्ट्रपति चुने गए हैं, याद रखिएगा। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कृषि कर्मन पुरस्कार किसने प्रदान किया है? कृषि कर्मन पुरस्कार किसने प्रदान किया है? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रदान किए हैं। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसे प्रदान किए हैं? तो आपको याद रखना है बिहार राज्य को प्रदान किया गया है। बिहार को मोटे अनाज में मक्का एवं गेहूं के उत्पादन, उत्पादन बेहतर करने के कारण जो है कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया है बिहार को, याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Reef toxic sun cream ban करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो पलाऊ बना है। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पलाऊ आप लोग को बताना है जो पलाऊ है ये किस महासागर में स्थित है? तो आपको याद रखना है जो पलाऊ है प्रशांत महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेलवे बोर्ड का चेयरमैन पुनः किसे नियुक्त किया गया? तब दोबारा जो है रेलवे बोर्ड का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो आपको याद रखना है बीके यादव को। किसे नियुक्त किया गया है? बीके यादव को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ किसे बनाया गया है? तो किसे बनाया गया है? जनरल बिपिन रावत को। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन्होंने एक जनवरी से अपना पदभार ग्रहण कर लिया है, ठीक है। और मनोज मुकुंद नरवणे कौन है? भारत के सेना प्रमुख है, भारतीय थल सेना के प्रमुख हैं, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार ने किस ई कॉमर्स कंपनी के साथ समझौता किया है? तो फ्लिपकार्ट के साथ समझौता किया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अटल कैंटीन का शुभारंभ हुआ है तो कहाँ पर हुआ है? हरियाणा, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, बिहार। कहाँ पर किया गया है? हरियाणा में किया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस मेट्रो स्टेशन का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रखने का फैसला किया गया है? तो प्रगति मैदान का नाम बदलकर सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन रखने का फैसला किया गया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो जो आरपीएफ है रेलवे सुरक्षा बल, उसका नाम बदल के रेलवे सुरक्षा बल सेवा कर दिया गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हैथम बिन तारिक अल सईद ने किस देश के सुल्तान के रूप में पदभार संभाला है? तो किस देश के सुल्तान के रूप में पदभार संभाला है? ओमान। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आईसीसी टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों की बल्लेबाजी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो कौन शीर्ष पर रहा है? बाबर आजम। बाबर आजम। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाबर आजम किस देश से संबंधित है? तो पाकिस्तान से संबंधित हैं बाबर आजम। इतना आप लोगों को याद रखना है। साथ में भी याद रखिएगा कि आईसीसी टी ट्वेंटी में पहला स्थान किस देश को मिला है? तो पाकिस्तान को पहला स्थान मिला है। नेक्स्ट, नेशनल बुक ट्रस्ट का नया निर्देशक किसे नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त किया गया है युवराज मलिक को।
सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य की विधानसभा ने अपना नया लोगो अपनाया है? अपना नया लोगो अपनाया है तो अरुणाचल प्रदेश की विधानसभा ने अपना नया लोगो अपनाया है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस राज्य में 800 करोड़ की नई ग्रीनफील्ड एल्यूमिन रिफाइन इकाई या एल्युमिनियम रिफाइन इकाई को मंजूरी दी गई है? तो उड़ीसा में स्थापित करने के लिए मंजूरी दी गई है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका मंजूरी किसने दिया है? तो उड़ीसा गवर्नमेंट ने इसकी मंजूरी दी है। नेक्स्ट है, रॉबर्ट अवेला किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये माल्टा के नए प्रधानमंत्री बने हैं। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। माल्टा भूमध्य सागर में स्थित एक द्वीपीय देश है। नेक्स्ट, तसाई इंगबेन ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो ताइवान का चुनाव जीता है तसाई इंगबेन ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश सरकार ने लखनऊ और किस शहर में पुलिस कमिश्नर प्रणाली स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो आपको याद रखना है, लखनऊ और नोएडा में जो है पुलिस कमिश्नर प्रणाली स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसे बीसीसीआई के पॉली उमरीगर पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो जसप्रीत बुमराह को बीसीसीआई के पॉली उमरीगर पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कोलकाता पोर्ट का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर रखा गया है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस का पहला मामला किस देश में दर्ज किया गया है? तो चीन में दर्ज किया गया है कोरोना वायरस का पहला मामला। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रायसीना डायलॉग का पांचवा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो कहाँ पर आयोजित किया गया? दिल्ली में। कहाँ पर? दिल्ली में। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल ही में परंपरागत तेलुगु अध्ययन उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो आंध्र प्रदेश में किया गया है। ठीक है, आंध्र प्रदेश में तेलुगु अध्ययन उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन आंध्र प्रदेश में किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश को मुद्रा मैनिपुलेटर की सूची से हटाया है? तो किस देश को हटा लिया है? चीन को। ठीक है, चीन को। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट,
आरबीआई के किसे नया डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया है? वीवीआई क्वेश्चन है। तो माइकल देवव्रत पात्रा को, माइकल देवव्रत पात्रा को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट,
इसरो ने कहाँ से जी सैट तीस को लॉन्च करवाया है? इसका मतलब इसरो जो है खुद के द्वारा जी सैट तीस को लॉन्च नहीं किया है, जबकि किसी और स्पेस एजेंसी से करवाया है। तो पहले देख लीजिए कि इसरो ने कहाँ से लॉन्च करवाया है, तो फ्रेंच गुआना से लॉन्च करवाया है। और किस एजेंसी के माध्यम से लॉन्च करवाया है, तो एरियन स्पेस के माध्यम से लॉन्च करवाया है। जो एरियन स्पेस है ये आपके फ्रेंच या फ्रांस की स्पेस एजेंसी है। साथ में भी याद रखना है जी सैट तीस जो है एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? के सिवन इसके अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए,
किसने ब्लैक मनी पर निगरानी के लिए चौबीस बटा सेवन मतलब चौबीस घंटा और सातों दिन नियंत्रण कक्ष स्थापित किया है? तो किसने स्थापित किया है? आईटी विभाग ने। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस देश ने दुनिया के सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप का संचालन शुरू किया है? तो चीन ने शुरू किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next, Muppavarapu Venkaiah Naidu national award for excellence से किसे सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में बहत्तरवां सेना दिवस कब मनाया गया है? हाल ही में बहत्तरवां सेना दिवस कब मनाया गया है? तो पंद्रह जनवरी को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सीआरपीएफ के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? आनंद प्रकाश महेश्वरी को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसे स्वच्छता दर्पण पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है या किसे दिया गया है? तो आपको याद रखना है पुरी को जो है स्वच्छता दर्पण पुरस्कार 2019 दिया गया है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पुरी किस राज्य में स्थित है? तो पुरी उड़ीसा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट,
ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड किसने जीता है? तो किसने जीता है? ईश्वर शर्मा ने। फिर से बोल देते हैं, ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड किसने जीता है? तो ईश्वर शर्मा ने जीता है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस कंपनी ने भारत में एक बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है? तो किस कंपनी ने एक बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है? तो अमेज़न ने। किसने? अमेज़न ने। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है अमेज़न एक ऑनलाइन कॉमर्शियल कंपनी है, ठीक है। नेक्स्ट, किस राज्य ने आईयूसीएन के साथ समझौता किया है? किस राज्य ने आईयूसीएन के साथ समझौता किया है? तो अरुणाचल प्रदेश ने समझौता किया है आईयूसीएन के साथ। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आईयूसीएन का फुल फॉर्म क्या होता है? International Union for Conservation of Nature. फिर से बोल देते हैं, International Union for Conservation of Nature, ठीक है। नेक्स्ट, कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन सम्मेलन का कहाँ आयोजित किया गया? फिर से देख लीजिए, कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो कहाँ पर आयोजित किया गया है? यह किया गया आपके लखनऊ में, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का वकील किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? हरीश साल्वे को। हरीश साल्वे को। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हरीश साल्वे आपके भारतीय हैं, ठीक है। नेक्स्ट, और ये महारानी एलिजाबेथ द्वितीय बात किया जा रहा है, इसका मतलब जो ब्रिटेन की महारानी है उसका बात किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, हाल ही में रक्षा सहयोग बढ़ाने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो भारत जो है किस देश के साथ समझौता किया है? फिनलैंड के साथ। से इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि इस प्रकार का क्वेश्चन जो है एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि हाल ही में रक्षा सहयोग बढ़ाने के लिए भारत ने किस देश के साथ समझौता किया है? तो फिनलैंड के साथ समझौता किया है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ICC one day cricket of the year पुरस्कार किसने जीता है? तो किसने जीता है? रोहित शर्मा ने। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। रोहित शर्मा किस देश के हैं? तो रोहित शर्मा आपके भारतीय हैं, भारतीय क्रिकेटर हैं, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, हाल ही में भारत का सबसे बड़ा दूरसंचार ऑपरेटर कौन बना है? दूरसंचार ऑपरेटर कौन बना है? तो आपको याद रखना है रिलायंस जियो भारत का सबसे बड़ा दूरसंचार ऑपरेटर बन गया है। तो से इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने आर्थिक जनगणना प्रक्रिया शुरू की है? तो गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री ने आर्थिक जनगणना प्रक्रिया शुरू की है। तो से इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी। नेक्स्ट, किसे उनतीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो किसे दिया गया है उनतीसवें सरस्वती सम्मान? तो आपको याद रखना है वासुदेव मोही को। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, वासुदेव मोही। नेक्स्ट, भारत और रूस के बीच व्यापार के लिए किस बैंक को चुना गया है? भारत और रूस के बीच व्यापार के लिए किस बैंक को चुना गया है, मतलब किस बैंक से लेन देन की जाएगी? तो आपको याद रखना है यूको बैंक से, यूको बैंक से। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में award for excellence in media 2019 का पुरस्कार किसने जीता है? तो किसने जीता है? रुकमणी यश ने। देख लीजिए, रुकमणी यश ने जीता है 2019 का award for excellence in media. ठीक है, नेक्स्ट, भारत सरकार ने किस राज्य की अंतर्देशीय जल परियोजना के लिए विश्व बैंक के साथ 88 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है? तो आपको याद रखना है असम के लिए। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस वीडियो में 13 से 18 जनवरी के बीच जितना भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर था सभी को डिस्कस किया गया है। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you.